नमस्कार, Hindi Sahitya warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। दोस्तों J R F two thousand twenty one Hindi की तैयारियों के अंतर्गत इकाई दो पढ़ रहे हैं हम, और इसमें हमने सगुण भक्ति जो स्टार्ट किया है, कृष्ण भक्ति काव्य के बारे में हम पढ़ रहे थे, और इससे पहले हमने अष्टछाप के जो सात कवि थे उनके बारे में पढ़ लिया है। सबसे पहले हमने इसमें देखा था सूरदास को, और सूरदास के बाद जो अन्य अष्टछाप के छः कवि थे उनको हम कर चुके हैं पीछे वाले लेक्चर में। अगर आपने अभी तक वो वाली वीडियोस नहीं देखी हैं तो आप प्लेलिस्ट में जाकर इकाई दो के नाम से जो हमारी प्लेलिस्ट बनी है उसे चेक कर सकते हैं। आज हम पढ़ेंगे नन्ददास का रचना संसार, क्योंकि अष्टछाप में देखिए जो नन्ददास थे इनका जो स्थान किसके बाद माना जाता है, आपके जो सूरदास हैं जो प्रमुख कवि माने जाते हैं अष्टछाप के, उसके बाद जो दूसरा महत्वपूर्ण स्थान माना जाता है ये नन्ददास का ही माना जाता है। और इनकी बहुत सारी रचनाएं या इनकी काव्यगत जो विशेषताएं हैं ये कई बार Ugc net की परीक्षा में पूछी जाती हैं और प्रीवियस ईयर पेपर में इनको पूछा गया है। तो इसलिए आज का जो लेक्चर है पूरा का पूरा हम नन्ददास के ऊपर रख रहे हैं। और इसके अलावा जो अष्टछाप के अन्य कवि हुए हैं उनकी जो प्रमुख पंक्तियां जो प्रीवियस ईयर में पूछी गई थी वो मैं आपके बीच में रखने जा रहा हूं। तो चलिए बिना देर किए शुरुआत करते हैं आज के लेक्चर की, और सबसे पहले देख लेते हैं नन्ददास के रचना संसार के बारे में। सबसे पहले यहाँ पर देखिए नन्ददास, इनका जो जन्म है 1533 से 1585 के आसपास जन्म इनका माना जाता है और पंद्रह सौ तिरासी में इनकी मृत्यु हुई है। ठीक है, और नन्ददास सूरदास के बाद प्रमुख स्थान माना जाता है नन्ददास जी का। ये बात मैंने आपको पहले भी बता दी। क्यों? क्योंकि इनके जो काव्य सौष्ठव है, इनकी जो काव्य कृतियाँ हैं, उसके चलते इनका जो स्थान है वो अष्टछाप में ऊंचा माना जाता है। हालांकि अगर हम जन्म वर्ष के आधार पर देखें तो ये सबसे छोटे थे। ठीक है, और इसी के चलते इनका जो स्थान है वो हमने सातवें नंबर पर इनको रखा है। लेकिन अगर आप देखेंगे जो हिंदी साहित्य का इतिहास, चाहे डॉक्टर नगेंद्र का हो, चाहे आप आचार्य रामचंद्र शुक्ल की बात करें, तो शुक्ल ने भी इनको जो स्थान दिया है वो किसके बाद दिया है, सूरदास जी के बाद ही दिया है। यहाँ पर हमने सिर्फ इसलिए इनको लेट रखा है क्योंकि इनका जो जन्म वर्ष है वो पंद्रह सौ तैंतीस बैठता है। बाकी जो अन्य अष्टछापी कवि थे उनका जो रचना सॉरी उनका जो जन्म काल है वो इनसे पहले का है, है ना। और सूरदास के बाद इनका जो है प्रमुख स्थान माना जाता है, इसलिए इनको तीसरे नंबर पर रखा गया है आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी के द्वारा, क्योंकि पहले पर उन्होंने वल्लभाचार्य को रखा, वल्लभाचार्य के बाद उन्होंने किसको रखा है, आपके सूरदास जी को, और उसके बाद नन्ददास जी को उन्होंने तीसरे स्थान पे रखा है। तो ये बात है पहली प्रमुख बात। उसके बाद जो महत्वपूर्ण चीज़ है देखिए नन्ददास के संबंध में, वो ये है कि इनको जड़िया नाम से जाना जाता है और ये इनको एक तरीके से उपाधि प्रदान की गई है। ठीक है, और देखिए जो महत्वपूर्ण पंक्ति है इनके संबंध में वो ये है कि और कवि गढ़िया नन्ददास जड़िया। ठीक है, तो ये भी कहा जाता है नन्ददास जी को, और ये कई बार परीक्षा में पूछा जाता है, तो इसको भी आपको याद रखना बहुत ज़रूरी है। आप चाहें तो अपनी नोटबुक में इसको नोट कर सकते हैं।
अगला जो पॉइंट है देखिए, इनकी प्रसिद्धि का जो आधार ग्रंथ है, इनकी जो महत्वपूर्ण कृति है वो कौन सी है? रास पंचाध्यायी। और रास पंचाध्यायी से ही यूजीसी नेट की परीक्षा में प्रश्न पूछा गया था, ये किस छंद में लिखी गई है, इस तरीके से पूछा गया है। आगे हम विस्तार से रास पंचाध्यायी के बारे में पढ़ेंगे कि कौन कौन सी इसमें प्रमुख चीज़ें हैं और ये किस छंद में लिखी गई है, क्या क्या इसमें विशेषताएं हैं, ये सारी चीज़ें हम देखेंगे। क्योंकि यहाँ पर हम सिंपली थोड़ा सा प्रकाश डाल रहे हैं इनके जो थोड़ा सा जन्म वर्ष के आधार पर और इनकी जो प्रमुख चीज़ें हैं इनसे संबंधित उनके बारे में देख रहे हैं। अगर हम बात करें देखिए इनकी प्रमुख रचनाओं की, ये तो होगी प्रसिद्धि का आधार ग्रंथ तो है रास पंचाध्यायी। तो रास पंचाध्यायी के अलावा जो इनकी अन्य रचना है देखिए, अनेकार्थ मंजरी, मान मंजरी, सुदामा चरित, रस मंजरी, रूप मंजरी, विरह मंजरी, प्रेम बाराखड़ी, श्यामा सगाई, रुक्मणी मंगल, भंवर गीत, रास पंचाध्यायी, सिद्धांत पंचाध्यायी इत्यादि। तो ये इनकी कुछ महत्वपूर्ण रचनाएं हैं। और इन रचनाओं में जो सबसे इंपॉर्टेंट है देखिए वो कौन कौन सी है, एक तो आपका रास पंचाध्यायी होगा, दूसरा आपका भंवर गीत हो गया। तो ये दो बहुत ही महत्वपूर्ण रचनाएं मानी जाती हैं नंददास जी की और ये परीक्षा से परीक्षा में कई बार पूछी जाती हैं। आपने देखा होगा कि भंवर गीत या भ्रमर गीत, इनमें बहुत ज़्यादा सस्पेंस रहता है बच्चों में और इसलिए इस रचना को बहुत बार परीक्षा में पूछा जाता है कि ये किसकी कृति है। और मंजरी से रिलेटेड भी इनकी जो रचनाएं हैं देखिए ये भी पूछी जाती हैं। तो इनकी देखिए अनेक अर्थ मंजरी, फिर रस मंजरी, रूप मंजरी, विरह मंजरी, कितनी मंजरियाँ हैं? चार मंजरी। तो इनको आपने इस तरीके से याद रखना है। क्लियर है? तो ये तो होगी इनकी जो प्रमुख रचनाएं हैं। अगर हम इनके जन्म स्थान की बात करें तो इनका जो जन्म स्थान माना जाता है सोरों, और वही सोरों जो सूर जो किसका था, तुलसीदास का जन्म स्थान माना जाता है। और कई जगह इनको क्या माना गया है, तुलसीदास का भाई के रूप में माना गया है, लेकिन वो चीज़ अब प्रमाणिक नहीं मानी जाती है। ये चीज़ भी इनके बारे में महत्वपूर्ण थी। और ये शिष्य किसके थे? ये विट्ठलनाथ जी के शिष्य थे, ये हम पहले discuss कर चुके हैं। आगे है देखिए नंददास की जो रचनाएं अभी तक हमने पीछे पढ़ी कि प्रमुख रचनाएं कौन-कौन सी हैं, उनके बारे में थोड़ी सी जानकारी देख लेते हैं कि किस रचना में उनकी कौन सी चीज़ें वर्णित हैं। देखिए सबसे पहले इनकी जो रचना थी अनेकार्थ मंजरी, और यह एक पर्याय कोश माना जाता है, ठीक है। और इसमें कितने पद है देखिए 228 पद हैं। हालांकि इतनी महत्वपूर्ण नहीं है, लेकिन फिर भी थोड़ी थोड़ी चीज़ें आपको इनके बारे में पता होनी चाहिए। अगर हम बात करें इनकी दूसरी जो रचना है देखिए वह है मान मंजरी। तो ये अमरकोश के आधार पर शब्दों के पर्यायवाची ही इसमें लिखे गए हैं, कि इसमें मान मंजरी में। और इस ग्रंथ से नंददास की जो भाषा विषयक प्रौढ़ ज्ञान की जानकारी मिलती है। तो देखिए किस ग्रंथ से मिलती है इनकी जानकारी, वो मिलती है मान मंजरी से, कि इनकी जो भाषा से रिलेटेड जो इनकी प्रौढ़ता थी है ना, वो हमें कहाँ पर मिलती है, मान मंजरी के ज़रिए मिलती है। अगर बात करें देखिए रस मंजरी की, जो इनकी अगली रचना है, तो ये है नायिका भेद का वर्णन। इसमें कितने पदों में, 270 पद हैं इसके। तो ये चीज़ भी आपको पता होनी चाहिए कि इसमें कितने पद हैं, 270 पद हैं, और किसके हैं वो, नायिका भेद के। अगर इसके बाद रूप मंजरी को देखें तो रूप मंजरी इनका लघु प्रेमाख्यानक काव्य माना जाता है।
ठीक है, और इसके साथ ही साथ इस इसमें कहा यह जाता है कि जो रूप मंजरी है वही क्या है, वही मतलब जिसके प्रति जो है नंददास अनुरक्त थे, रूप मंजरी उसी का ही रूप माना जाता है। इसमें इनके संबंध में एक चीज़ ये है कि ये किसी सुंदर स्त्री पर आसक्त हो गए थे और उसके पीछे पीछे हुए चल पड़े थे। तो रूप मंजरी को ही कुछ एक विद्वान मानते हैं कि ये वही स्त्री है। ठीक है, आगे है देखिए कि जो भंवर गीत है जो इनकी प्रमुख रचना मानी जाती है, भंवर गीत, इसमें देखिए क्या किस चीज़ का वर्णन है, सगुण और निर्गुण, गोपी और उद्धव का संवाद, इसमें 216 पद हैं। ठीक है, ये चीज़ है। और यही चीज़ आपने भ्रमर गीत में देखी होगी, वहाँ पर नाम का ही फर्क है। देखिए भंवर गीत, भंवरे का गीत मतलब एक तरीके से यहाँ पर भंवर गीत है और वहाँ पर भ्रमर गीत है, बात एक ही है। जो सूरदास का भ्रमर गीत है देखिए सूरसागर में जो था, उसमें भी गोपी और उद्धव के जो संवाद है, जो सगुण और निर्गुण के ऊपर उनकी जो बहस चलती है, उसी का जिक्र इसमें भी हुआ है। ठीक है, और भंवर गीत के संबंध में देखिए जो डॉक्टर नगेंद्र ये कहते हैं कि भंवर गीत जो नंददास के परिपक्व किस चीज़ का उदाहरण है, देखिए दर्शन ज्ञान, विवेक बुद्धि, तार्किक शैली और कृष्ण भक्ति का परिचायक काव्य मानता माना जाता है। तो ये बात किसने कही है, ये डॉक्टर नगेंद्र जी ने अपने हिंदी साहित्य के इतिहास में भंवर गीत के संबंध में कही है। ठीक है, इसके बाद अगर हम बात करें देखिए दशम स्कंद भाषा की, तो ये श्रीमद् भागवत के दशम स्कंद का पद्यमयी अनुवाद है। ठीक है, क्योंकि हमने पहले भी पढ़ा था कि जितने भी आपके वल्लभ संप्रदाय और पुष्टि मार्ग के जो कवि हुए हैं, वो जो अष्टछाप में हैं, उन सब का आधार ग्रंथ किसको माना है, श्रीमद् भागवत को या श्रीमद् भागवत पुराण को, जिसका दशम स्कंद। ठीक है, तो इन्होंने भी जो दशम स्कंद भाषा है देखिए इनकी रचना, उसमें किसका अनुवाद किया है, श्रीमद् भागवत के दशम स्कंद का पद्यमयी अनुवाद। और इसमें कितने पद हैं देखिए, 1700 पद हैं। ठीक है, तो ये तो होगी बात नंददास की रचनाओं के बारे में, इनकी रचनाओं में मुख्य मुख्य चीज़ें क्या हैं। अगर आप चाहते हैं दोस्तों कि जो चीज़ अभी मैं आपको पढ़ा रहा हूं इससे रिलेटेड जितने भी प्रश्न बनते हैं, इन प्रश्नों को आप एक बार फिर से रिकलेक्ट करना चाहते हैं तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप के साथ जुड़ सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में आपको उसका लिंक दे दिया जाएगा, वहाँ पर हम जो भी लेक्चर हम डिलीवर करते हैं उससे रिलेटेड जितने भी प्रश्न बनते हैं उन प्रश्नों को रखते हैं और क्विज़ के ज़रिए आप चाहें तो उन उस क्विज़ को भी अटेम्प्ट कर सकते हैं हमारे टेलीग्राम ग्रुप में। चलिए आगे देख लेते हैं हम नंददास और रास पंचाध्यायी। तो हमने पहले भी कहा था कि रास पंचाध्यायी इनकी जो प्रसिद्धि का आधार ग्रंथ माना जाता है और इससे ही, इसके आधार पर ही इनको कौन सी उपाधि मिली है, जड़िया की उपाधि मिली है। तो देखिए रास पंचाध्यायी के संबंध में ये कहा जाता है कि रोला छंद में लिखी गई है पांच अध्यायों में। तो देखिए एक महत्वपूर्ण चीज़ ये है, ये प्रश्न कई बार पूछा जाता है और यूजीसी नेट की परीक्षा में भी प्रश्न पूछा गया था कि रास पंचाध्यायी किस छंद में लिखी गई है, रोला छंद में लिखी गई है और इसमें जो अध्याय कितने हैं देखिए पांच अध्याय हैं और ये नंददास की श्रेष्ठ कृति है। ये बात हम पहले भी discuss कर चुके हैं।
आगे है देखिए, कृष्ण की रासलीला का अनुप्रासादि युक्त साहित्यिक भाषा में वर्णन। तो देखिए कई बार आपने देखा होगा दो तीन पंक्तियां पूछी जाती हैं, उन दो तीन पंक्तियों में कहा ही जाता है कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने या फिर किसी दूसरे कवि ने इनके संबंध में क्या चीज़ें कही हैं। तो मैक्सिमम जो चीज़ें हैं देखिए ये आचार्य रामचंद्र शुक्ल के हिंदी साहित्य के इतिहास ग्रंथ के आधार पर ही मैंने आपके बीच में रखी हैं, और साथ ही साथ डॉक्टर नगेंद्र जो कहते हैं वो भी मैं आपको बता दूंगा कि ये किसने माना है। ठीक है, तो यहाँ पर ये कहा गया है देखिए कृष्ण की रासलीला का अनुप्रासाद आदि युक्त साहित्यिक भाषा में वर्णन। तो ये बात किसने कही है? हिंदी साहित्य का इतिहास आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी के द्वारा। ठीक है, और रोला छंद ये तो हर जगह आपको मिल ही जाएगा। उसके बाद अनुप्रास के साथ साथ चुने हुए संस्कृत पद विन्यास का प्रयोग भी कुशलतापूर्वक किया है, ये भी आचार्य रामचंद्र शुक्ल मानते हैं। तो इस तरीके की दो तीन पंक्तियां आपको पेपर में दी जाती हैं, फिर ये पूछा जाता है कि ये पंक्तियाँ सही हैं या गलत है, या इनमें से कौन सी गलत है कौन सी सही है, इस तरीके से आपने देखना है। तो इनके बारे में थोड़ी सी चीज़ें बहुत ज़रूरी है। अष्टछाप में से आपको सूरदास और नन्ददास के बारे में ही ज़्यादा जानकारी प्राप्त करना ज़रूरी है। क्लियर है। बाकी जो जितने भी अष्टछापी कवि हैं उनकी सिर्फ या पंक्तियाँ पूछी जा सकती हैं या उनके बारे में जो महत्वपूर्ण चीज़ें हैं उनको ही पूछा जा सकता है, इससे ज़्यादा वहाँ से नहीं पूछा जा सकता। लेकिन नन्ददास और सूरदास के बारे में आपको विस्तार से जानकारी होना बहुत ज़रूरी है। इसके बाद है देखिए लौकिक एवं पारलौकिक प्रेम का समन्वय। तो देखिए समन्वय की बात जब हम पीछे कर रहे थे तो वो किसके लिए कहा गया था? तुलसीदास का सारा का सारा काव्य किसका है? समन्वय की विराट चेष्टा है। ठीक है, लेकिन तुलसीदास ऐसा कहा ही जाता है कि इनके भाई थे, और इसके आधार पर आप इनको भी याद रख सकते हैं कि जिस तरीके का समन्वय उन्होंने दिखाया उसी तरीके का समन्वय किसने दिखाया था? ये दिखाया था नन्ददास जी ने। किसमें? लौकिक एवं पारलौकिक प्रेम का प्रेम में। देखिए लौकिक प्रेम का मतलब है जो इस लोक से संबंधित हो, जैसे आपका आ, किसका, गोपियों का जो कृष्ण के लिए प्रेम था, ठीक है, और कृष्ण मतलब पारलौकिक, उसको पाने के लिए, ठीक है, तो ये चीज़ आपने याद रखनी है। आगे है देखिए इसी रचना के आधार पर नन्ददास को जड़िया उपाधि प्राप्त हुई है। तो ये बात मैंने आपको पहले भी बता दी थी कि इसी के आधार पर इनको क्या हुआ, जड़िया की उपाधि मिली है। अब जो आखिरी महत्वपूर्ण चीज़ है देखिए रास पंचाध्यायी के बारे में, वो ये है कि वियोगी हरि ने इसे हिंदी का गीत गोविंद कहा है। तो ये वाली बात भी बहुत महत्वपूर्ण है, हो सकता है इसको परीक्षा में पूछा जाए कि हिंदी का गीत गोविंद किस रचना को कहा जाता है। तो पहली बात तो ये है कि रास पंचाध्यायी को कहा जाता है। दूसरी चीज़ ऐसे भी कहा जा सकता है कि हिंदी का गीत गोविंद रास पंचाध्यायी को किसने कहा है, तो वो वियोगी हरि ने कहा है। तो ये दो चीज़ें आपको याद होना बहुत ज़रूरी है। ये थी कुछ एक महत्वपूर्ण चीज़ें जो नन्ददास और रास पंचाध्यायी के बारे में थी। अब हम देख लेते हैं आगे इसके बाद जो प्रमुख पंक्तियां हैं रास पंचाध्यायी की, वो हम देख लेते हैं।
तो देखिए रास पंचाध्यायी से ही ये पंक्तियाँ ली गई हैं। इसमें है कि ताही छिन उड राज उदित रस सहायक, कुसुम मंडित बदन प्रिया जनो नागरी नायक। तो कुछ एक पंक्तियाँ हैं ऐसी, ये आपको परीक्षा में हो सकता है पूछ ली जाएं, लेकिन रास पंचाध्यायी से अभी तक ऐसा तो कोई कभी पूछा नहीं गया है इनकी पंक्तियों को। लेकिन अन्य जो कवि हैं देखिए, जो अष्टछाप के कवि थे, वो उनकी जो प्रमुख पंक्तियां हैं उन पंक्तियों के साथ मैं आपको छोड़ के जाना चाहता हूं आज का ये लेक्चर। तो सबसे पहले अगर हम देखें कृष्णदास की जो प्रमुख पंक्तियां हैं, तरनी तनिया तट आवत है प्रातः समय कुंदक, आप इनको चाहें तो पॉज करके देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं। मैंने आपके बीच में ये प्रमुख जो पंक्तियां थी रख दी हैं। अब हम देख लेते हैं कि प्रीवियस ईयर के पेपर में जो पंक्तियां पूछी गई थी वो पंक्तियां कौन-कौन सी हैं। अगर हम बात करें देखिए यूजीसी नेट दिसंबर 2015 की, तो परमानंद दास की जो महत्वपूर्ण पंक्तियां हैं देखिए वो पूछी गई हैं। तो कौन-कौन सी इनकी पंक्तियां देखिए, कहा करूं बैकुंठ ही जाए, जहां नहीं नंद जहां न जसोदा, नहीं जहां गोपी गवाल न गाए। तो ये परमानंद दास जी की प्रमुख पंक्तियां हैं और ये यूजीसी नेट दिसंबर 2015 में पूछी गई थी। हो सकता है इन पंक्तियों को रिपीट किया जाए क्योंकि इन पंक्तियों को पूछे हुए काफ़ी समय हो गया है, तो आप इनको एक बार ज़रूर याद कर लीजिएगा, क्योंकि मैंने पहले भी कहा है कि जो प्रमुख पंक्तियां हैं अष्टछाप के कवियों की वो पूछे जाने की संभावना बन सकती है। अगर सूरदास और तुलसीदास की बात करें या फिर नन्ददास की बात करें, उनसे आपको डीप जाके पढ़ना है। इनकी कुछ एक पंक्तियां हैं, आप देखेंगे हिंदी साहित्य का इतिहास जो डॉक्टर नगेंद्र का है या आचार्य रामचंद्र शुक्ल का है, वहाँ पर थोड़ी थोड़ी इनकी पंक्तियाँ दी हैं और वही परीक्षा में पूछी गई हैं, तो आप उनको एक बार ज़रूर देख लीजिएगा। इसके बाद अगली जो पंक्ति है देखिए वो है कुंभन दास जी की। तो ये देखिए पहले ये नेट 2018 में पूछी गई थी, संतन को कहा सीकरी सो काम, हालांकि बहुत सारे लोगों को आ भी जाती हैं। फिर दिसंबर 2015 जो सेकंड पेपर था देखिए उसमें फिर से पूछा गई थी ये सेकंड वाली पंक्तियाँ, तुम नीके दूही जानत गैया, चलिए कुंवर रसिक मोहन लागों तिहारे पैया। तो ये वाली पंक्तियाँ भी पूछी गई थी, इनको भी आप एक बार ज़रूर देख लें। ऊपर वाली पंक्तियाँ तो कॉमन सी पंक्तियाँ हैं, ये कई बार पूछी जाती हैं और यहाँ से इस तरीके से पूछा जा सकता है कि ये किसके लिए कही थी। तो ये इन्होंने कही थी अकबर के लिए, ठीक है, जब उनको कहाँ बुलाया गया था, फतेहपुर सीकरी बुलाया गया था उनका गायन के लिए, ठीक है। आगे है देखिए इसके बाद जो चतुर्भुज दास की प्रमुख पंक्तियां हैं देखिए ये भी यूजीसी नेट के पेपर में पूछी गई थी 2015 में ही सेकंड पेपर में। तो इसमें ये कहते हैं कि देखिए जसोदा कहा कहूँ हों बात, तुम्हारे सुत के करतब मुँह पे कहे नहीं जात। तो ये वाली पंक्तियाँ पूछी गई थी। तो ये थी कुछ एक महत्वपूर्ण चीज़ें जो अष्टछाप के कवियों के बारे में थी या फिर नन्ददास के बारे में जो महत्वपूर्ण चीज़ें थी वो मैंने आपके बीच में रख दी हैं। अगर कुछ एक चीज़ें इसमें छूट गई हैं तो आप मुझे वो भी कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। फिलहाल आज के लिए इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के बीच में शेयर कीजिए और चैनल को subscribe करना बिल्कुल भी ना भूलें। शुक्रिया, जय हिंद।